Hello students, very very good evening to all of you. So we met again. मैं आप सभी का स्वागत करती हूं Unacademy, जो कि इंडिया का largest number one online platform है, उसके number one channel Let's Crack NEET UG। ये मेरा फ्रेंड है मिंकू, ये रोज आता है आपको हेलो हाय करने। तो बच्चों, मैं हूं channel Let's Crack NEET UG पर neet biology की एजुकेटर Unacademy पर। चैनल को Subscribe नहीं किया है स्टूडेंट्स तो जल्दी से जल्दी Subscribe करें। अब मैं हूं आपकी educator Dr. Meetu Bhawnani, by profession एक डॉक्टर हूं। सात साल का मेरे पास पढ़ाने का एक्सपीरियंस है और ये मेरा टेलीग्राम है। टेलीग्राम को जितनी जल्दी हो सकता है टेलीग्राम ऐप को इंस्टॉल करके ज्वाइन करिए, ठीक है, क्योंकि sessions, लिंक्स, कब कौन सा सेशन आएगा, कब कौन सा सेशन नहीं होगा, ये सब आपको टेलीग्राम पे पता चलेगा। तो इसके थ्रू ज्वाइन करिए, डायरेक्टली Meetu Bhawnani से भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। चलिए दूसरी बात, ईयर लॉन्ग वाले बच्चों के लिए वरदान है ये टाइम, बहुत सही है Subscription लेने के लिए। ये टाइम बहुत सही है Subscription लेने के लिए। ले लो Unacademy Learning App को इंस्टॉल करके neet ug का एक साल का या फिर दो साल का Subscription, जो कि एक साल दो साल का Subscription जो कि बहुत बेस्ट होता है। कोड आपको अप्लाई करना है M B ten, ten percent discount के लिए और मेरे प्लस के कोर्स में आने के लिए। क्या बात है बच्चों यार, एक सेकंड नहीं हुआ मेरे को चालू किए हुए और दो सौ अट्ठाईस बच्चे जुड़ गए हैं। वाह यार, तुम मेरे ही बच्चे हो। I am really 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 proud of you. आज मैं सच में बहुत खुश हूँ, बहुत खुश हूँ यार, very very, I am very good, I am very good. और कल Teachers डे पे सेलिब्रेशन के लिए बहुत अच्छी अच्छी चीज़ों के लिए thank you very much students. तो आज वैसे ये हमारा आठ बजे आने वाला ईयर लॉन्ग बैच कोर्स है, पर इसमें मैं full syllabus mock test biology number seven खिलवाने वाली हूँ। हम लोग थोड़ा स्पीड में चलेंगे क्योंकि अब NEET अप्रोचिंग है, तो हमें स्पीड को बढ़ाना है, एक क्वेश्चन को जल्दी से जल्दी करना है। ओके, नहीं यार, तुम लोग मेरे बच्चे, एमपी मैम के बच्चे, मैं बहुत खुश हूँ आज। मतलब एक मिनट भी नहीं हुआ पूरा and we have two forty nine live viewers. इससे बड़ा अचीवमेंट मेरी लाइफ का कभी नहीं हो सकता। Thank you so much students, आप लोग हो इसलिए अचीव कर पा रही हूँ। चलिए क्वेश्चन नंबर वन, चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, ठीक है, क्वेश्चन नंबर बच्चों अभी हम लोग हेलो हाई कर लिया। चलो क्वेश्चन नंबर वन क्या होगा इसका? In kidney transplantation the problem of rejection has largely been overcome by using a drug. कौन सा ऐसा ड्रग हम लोग यूज करेंगे जिसमें जो रिजेक्शन की पावर है वो काफी हद तक रिड्यूस हो जाएगी? It is very easy, cyclosporine, ये डायरेक्टली दिया हुआ है। हाँ भाई, तुम लोग मेरे ही बच्चे हो, टेंशन नहीं करो, ठीक है।
Join fast, like and share, Telegram join कर लो, Subscription ले लो NEET UG का एक साल दो साल का, MB10 मेरा कोड है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू पीडीएफ में शेयर कर दूंगी, है ना। Which of the following is not used for extraction of desired gene from a bacterium? ऐसा कौन सा एंजाइम है जो कतई भी यूज नहीं किया जाता है? वैसे तो एंजाइम है तो सभी में ही एज लगा हुआ है भाई, लाइजोजाइम होगा, ठीक है, राइबोन्यूक्लियस तो होता ही है, प्रोटीएस क्यों? Because if we deal with DNA we are going to deal with protein cutting. Chitinase कतई भी यूज नहीं होता है, ठीक है। चलिए question number three, question number three, okay, question number three, a single stranded DNA और RNA tagged with a radioactive molecule is called as dash and is allowed to hybridize to its complementary DNA in a clone of cells followed by detection using autoradiography. Choose the option which correctly fills the blanks. बताओ, एक सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए है, आपको उसके साथ रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल जोड़ना है और डीएनए की मल्टीपल कॉपीज बनानी है। बताइए क्या होगा इसका? हम्म, इसका ये क्या है? ये सीधी सीधी एनसीईआरटी की लाइन का फिल इन द ब्लैंक्स है। प्रोब होगा ना, प्रोब जो सेलेक्ट कर रहा है वहां जाकर। In which one of the following option the two examples are incorrectly matched with their particular type of immunity? ठीक है, बताइए। In which of the following option two example are incorrectly matched? ध्यान में रखना, इनकरेक्टली मैच्ड पूछा है, इनकरेक्टली मैच्ड। हम्म, इनकरेक्टली मैच्ड कौन सा है भाई? ठीक है, सलाइवा फिजियोलॉजिकल बैरियर है, पॉलीमॉर्फस सेल्यूलर है, anti tetanus passive, skin HCl and stomach. हम्म, क्या होगा स्टूडेंट्स इसका? Skin HCl stomach never behave as physical, it is also a physiological barrier. The figure below is a diagrammatic representation of E. coli vector PBR322. Which one of the given option include wrongly labeled component with respect to site of restriction endonuclease? ये एक PBR322 आपको दे रखा है, प्लाज्मिड एक तरीके सा वेक्टर है, तो बताइए इसमें कौन सी कौन सी वाली साइट रॉन्ग लेबल्ड कंपोनेंट्स है, रॉन्गली लेबल्ड है। बच्चों आ जाओ फटाफट, मॉक टेस्ट सेवन है, ठीक है। क्या होगा स्टूडेंट्स इसका? गलत बताया है अगर आप इसको देखोगे तो, wrongly labelled with respect to site of. देखो बैम एच वन की, देखो अगर आप इसको पी एस टू या बैम एच वन की साइट देखोगे तो ये गलत है आपका। बैम H one P S T one इधर से नहीं काटता है। <coughs> Which one of which one is the most abundant protein in animal world? दुनिया का सबसे आसान क्वेश्चन है ये, सबसे आसान। बच्चों ज्यादा से ज्यादा ज्वाइन करो यार, neet के बच्चों के लिए Full Syllabus है, इससे बढ़िया एक्यूरेसी तुम्हारी नहीं बढ़ सकती। कौन सा होगा? कोलेजन। और ये क्या देता है? टफनेस, स्ट्रेंथ। जहां पर भी टफ वर्ड आता है ना, टफ वर्ड, वहां पर हम लोग कोलेजन को यूज करते हैं, animal. Which of the following is not likely to happen in this neurohormonal control system in response to stress of any kind? हम इसको न्यूरो हार्मोनल कंट्रोल सिस्टम में नहीं इंक्लूड करते हैं। पहले आप इन चारों को पढ़िए और बताइए कि स्ट्रेस के लिए हम इनको नहीं यूज करेंगे, बताइए। Thank you so much all of you for your appreciable comment. पर आज तो मतलब मैं इतनी खुश हूं ना कि मैंने एक मिनट स्ट्रीमिंग की थी और एकदम 200 बच्चे, मतलब yes you all are waiting for me. जिस तरीके से मैं ईगरली और मेरा फ्रेंड मिंकू वेट करता है ना, उसी तरीके से आप भी वेट करते हो। ये मेरे लिए बहुत ही गर्व की बात हो गई है यार आज, बहुत बहुत ही ज्यादा। इससे पहले मुझे इतनी अच्छी फीलिंग नहीं हुई कभी भी। क्या होगा भाई? Hypothalamus activate parasympathetic division, no. Sympathetic nervous system is activated releasing epinephrine, norepinephrine, adrenal cortex. It is related to medulla. Craniosacral outflow stimulated. Sympathetic nervous system activated. सिर्फ चौथा वाला सही है, बाकी तीनों गलत हैं। Which of the following statements is or are correct regarding the composition of human semen? Human semen का composition दे रखा है, बताइए कौन से एक स्टेटमेंट या काफी सारे स्टेटमेंट सही होंगे। Hello everyone, I am very good. मैं चैट देख रही हूँ, नाम तो एकदम फटाफट स्क्रॉल हो रहे हैं, देखती जा रही हूँ मैं जितना देख सकती हूँ। क्या होगा? Life span of sperm in female genital, no, it is 48 hours. Seminal vesicle contribute only 20%, नहीं। Survival of sperm depend on the pH of semen, they are lightly, no, vagina के पीएच पे भी डिपेंड करता है, ठीक है। और human sperm move at the rate of 3 per meter through the female genital tract. तो सबसे सही कौन सा होगा स्टूडेंट्स? हम्म, सबसे सही कौन सा है? ऑप्शन में बी वाला है, स्टेटमेंट 3 है। चलो, following is the diagram of male reproductive system. ये मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का डायग्राम है। Which of the following label structure is removed or tied up through a small incision on the scrotum in case of surgical method of contraception in females? बताइए, सर्जिकल मेथड का बहुत आसान है।
अगर आप इसको देखो, सबसे पहले अगर मेल्स में सर्जरी होती है तो उसको क्या बोलते हैं, वास डेफरेंस को काट के हम लोग जोड़ देते हैं। हम लोग बोलते हैं कि भाई हम लोग आ, ये वैसेक्टोमी कर रहे हैं, वैसेक्टोमी, तो बी वाला क्या है, vas deferens. Given below are the four statement, चार स्टेटमेंट दिए गए हैं, बताइए सही कौन सा है, सही वाला बताइए बच्चों। NEET 2020 के लिए full syllabus biology mock test part seven चल रहा है, 90 क्वेश्चन, 10 हो चुके हैं, बताइए कौन सा सही है। Fertilization of ovum generally takes place in ampullary isthmic junction, okay. Narrow part of cavity of uterus which opens into cervical canal is internal OS, okay, ठीक है। Perimetrium undergo cyclic changes during menstrual cycle, hmm and part of the fallopian tube which is closest to the ovary is ampulla. नहीं, एम्प्यूला के पास वाला तो इनफंडिबुलम होता है, और पेरीमेट्रियम नहीं जाती है, एंडोमेट्रियम जाती है, तो सिर्फ ए और बी सही है। Common cold differs from pneumonia in that, किससे डिफर करेगा? हम्म बताओ किससे डिफर करेगा ये? Pneumonia is caused by virus while common cold bacteria, नहीं, कॉमन कोल्ड तो वायरस से होता है। Pneumonia is a communicable by common cold non communicable, नहीं, ये भी कम्युनिकेबल होता है। Pneumonia can be prevented by live attenuated vaccine where the common cold has no effective vaccine, ठीक है। देखो pneumonia is live attenuated vaccine नहीं है। Pneumonia pathogen infect alveoli where common cold affect, yes. हम कहते हैं ना डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर लिखता है तुम्हें खांसी जुकाम है तो यूआरटी लिखता है प्रिस्क्रिप्शन पे। यूआरटी मतलब upper respiratory tract infection only till pharynx. अगर वो इनर का लिख दे that means the infection go till bronchioles and lungs also, ठीक है। The extinct human who lived 1 lakh to 40,000 years ago in Europe, Asia, parts of Africa with short stature, heavy teeth, stocky bodies, a lumbering gait and stooped posture was. बताइए, बताइए बच्चों। हम्म, इट इज सिंपल थ्योरी का है, डायरेक्ट इसको लर्न कर सकते हो। Neanderthal human. How many mature eggs are typically produced by each ovary of a non-pregnant woman each year? पूरे ईयर में कितने एग बनेंगे? How many eggs typically produced by each ovary of a non-pregnant woman each year? Non-pregnant, sperm कभी नहीं गया, सेकेंडरी oocyte कभी डिवाइड ही नहीं हुआ। हम्म, बताओ क्या होगा आपके 13 का? हम्म, क्या होगा 13 का? कितने बनेंगे? 6 बनेंगे।
चलो बताओ। 14, menstruation is triggered by an abrupt decline in the amount of a hormone secreted by. एक बार just do the questions in one go, whatever will be the doubt will, will take that doubt, don't worry. पहले एक बार वन गो में कर लो। हम्म, 14 का क्या होगा? डिक्लाइन हो गया है आपका ग्राफियन फॉलिकल येलो पार्ट में बदल चुका है, कॉर्पस ल्यूटियम। चलो, oxytocin and vasopressin synthesized in hypothalamus and reach to posterior pituitary by the way of. भाई आपके हाइपोथैलेमस में ऑक्सीटोसिन और वैसोप्रेसिन बना, अब इसको नीचे जाना है पोस्टीरियर पिट्यूटरी, तो कैसा आएगा? डायरेक्ट डायग्राम का क्वेश्चन है बेटा, मेंटी नहीं है ये, नॉर्मल है। आपको पता है यहां से एक्सॉन बनते हैं, एक्सॉन निकल के हेरिंग्स बॉडीज बनती हैं, तो axon of hypothalamic neuron. The parts of neuron that receive nerve impulse and pass on graded electric potential towards the soma are, बताओ, towards the soma are. हम्म, भाई आपके सोमा पे जा रहा है, ठीक है, सोमा पे जा रहा है, सोमा साइटॉन पेरिकैरियन, तो डेंड्राइट्स ही तो लेके जाएंगे इसको। Which of the following event increases when there is depolarization of nerve fiber? Depolarization हुआ है, आयोनिक जो बैलेंस है वो चेंज हो गया है, बताओ। हम्म, ये डायग्राम है ना, diffusion of sodium ions into the neuron. Which of the following condition does not result in shifting of oxygen hemoglobin curve to the right? मतलब ये कर्व है तो इसको राइट की तरफ नहीं खिसकने देगी, ऐसी कौन सी कंडीशन में अप्लाई करूं बताओ, ऐसी कौन सी कंडीशन में अप्लाई कर दूं? अगर मैं पीएच को बढ़ाती हूं, बाकी जिसको भी बढ़ाऊंगी तो शिफ्टिंग होगी, लेकिन अगर पीएच के साथ छेड़छाड़ करूंगी तो राइट में शिफ्ट नहीं होगा। ये एक डायग्राम है पूरे लूज कनेक्टिव टिश्यू का, ठीक है, लूज कनेक्टिव टिश्यू अगर आप देखोगे तो it is depicting areolar Connective tissue. अब आपको लेबल पार्ट बताने हैं, ठीक है। ऐसा कौन सा लेबल पार्ट है जो सेल की तरह बिहेव करता है और हेपेरिन और हिस्टामिन को रिलीज करता है? बताइए किसमें ए होगा? देखो बच्चों, किसी कबार क्वेश्चन में आती है प्रॉब्लम, कुछ चीजों में आप सही हो सकते हो, मैं भी सही, तो that will deal, उसको इतना मत टेंशन लो। अगर आप मैक्सिमम क्वेश्चन सही करो तो that is okay ना। कौन सा वाला होगा? बी वाला, मास्ट सेल, ठीक है। Which of the following label parts of nephron called as diluting segment? ये एक पूरे आपको नेफ्रॉन जो कि किडनी की स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट होती है, हमें पता है कि हमारे पास एक किडनी में कम से कम एक से 1.2 मिलियन नेफ्रॉन है। किस कौन सा सेगमेंट इंडिकेट कर रहा है? हम्म, अगर आप इस सेगमेंट को देखोगे, इस सेगमेंट को आप क्या सेगमेंट कहोगे? सी वाला सेगमेंट आपका कौन सा सेगमेंट कहला रहा है? हम्म, कौन बताएगा मेरे को? Who will write in the comment box? ये जो सी वाला सेक्शन है एक्चुअली ये कौन सा सेक्शन डिपिक्ट कर रहा है? अगर ये पता होगा तो डाइल्यूटिंग सेगमेंट वैसे भी समझ में आ जाएगा। बताइए। हम्म, यार अगर आप इसको देखोगे तो it is depicting loop of Henle ना, और इसके पास क्या बन रहा है? Peritubular capillary network, diluting segment, कितना एच टू ओ जाएगा अंदर आएगा, डिसाइडिंग है ना। यूरिडीन इज, यूरिडीन इज, ये तो सिंपल सा है, जो इजी है उसको जल्दी करते हैं। नाइट्रोजनस बेस पर शुगर, क्योंकि NEET में टाइम मैनेजमेंट का ध्यान रखना, सब पड़ा हुआ है पर टाइम मैनेजमेंट नहीं है, क्वेश्चन छूटेंगे आप लोगों के, ध्यान रखना। Malfunctioning of kidneys can lead to accumulation of urea in a blood, a condition called first in such patient urea can be removed by a process called second. During the process of third, the blood drained from a convenient artery is pumped into a dialyzing unit called four. Simple C line है, आपको fill in the blanks भरना है। और एक लास्ट मोमेंट पे वीडियो दूंगी जिसमें आप लोगों को मैं समझा दूंगी कि वाकई में आपको क्वेश्चंस कैसे अटेम्प्ट करके आने हैं। तो जैसे तेरह तारीख को NEET है ना, we will deal with that session either on, uh, tenth evening और इलेवेंथ आफ्टरनून, ओके ठीक है। क्या होगा स्टूडेंट्स इसका ट्वेंटी टू का? Correct with the same word. Hmm, कौन सा होगा स्टूडेंट्स?
It is B one. अगर आप सेकंड और थर्ड को एक साथ पढ़ोगे तो it is the correct option. Which of the following is not present in mucosa of intestine? ये भी बहुत आसान है, बहुत ही आसान है। म्यूकोजा ऑफ इंटेस्टाइन में नहीं होगा, सब म्यूकोजा में होता है, Brunner's gland. Given below are two series of A and B, ठीक है। ए में आप लोग ये maxilla, mandible, labrum, antenna, B में ब्लड, बोन, टेंडन, एपेंडाइमा, ठीक है। तो अब बताओ, choose the correct option which include one odd one structure in series A and B. हम्म, बताओ एक सेकेंड। हम्म, कौन सा होगा ऑड वन आउट? मैच करेंगे तो एंटीना और ependyma. Trypsinogen is activated by enzyme secreted by intestinal mucosa. हम्म, वैसे तो एक तरीके से आप इसको एक हार्मोन की तरह भी एक्ट करोगे। इट इज एंटेरोकाइनेज, जो कि ट्रिप्सिनोजन तो एक प्रोटीएज हार्मोन है, प्रोटीन स्प्लिटिंग। अगर आप उस पे एंटेरोकाइनेज डालोगे इंटेस्टाइनल जूस का, सक्कस एंटेरिकस का, which are the secretions of collective crypts of Lieberkühn's and Brunner's gland, तो ये ट्रिप्सिन में कन्वर्ट हो जाएगा। Which of the following enzyme present in saliva acts as an antibacterial agent? दुनिया का सबसे आसान क्वेश्चन है। It is simply lysozyme. Food के अंदर अगर कोई भी एंटीबैक्टीरियल आएगा तो मारेगा उसको, ठीक है। बताओ 27, जिस जो बच्चा लेट आया है, छूट गया है, बार बार रिकॉर्डेड लेक्चर्स देखना। जिस भी थ्योरी में प्रॉब्लम है अभी जाते टाइम एक एक बार उनको देख लो अच्छे से, बार बार रिकॉर्डेड देखो, मीतू मैम अनअकैडमी से सर्च कर लो, सब कुछ मिलेगा। ओके, क्या होगा? Correct except one, choose the incorrect. Activities of gastrointestinal tract neural control सही है, fructose amino acid carrier ion से होंगे, बिल्कुल सही है, egestion of faeces voluntary process बिल्कुल सही है, significant digestive activity occur in large intestine गलत है ना, पूरे में ही होगा। The respiratory system of cockroach consists of a network of trachea that opens through dash of small holes called dash present on dash side of the body. Simple, you have to fill the fill in the blanks. Hmm?
Ten pair of small hole spiracles and located on the lateral side of body. NCERT की लाइन का फिल इन द ब्लैंक है ना। अब ये गिवन बिलो एक कॉकरोच की एलिमेंट्री कैनाल का डायग्राम है, ठीक है। Choose the option which is not correct with respect to the function of labelled structure A B C D. बताओ। अरे ये कौन बोल रहा है कि let's sleep? Oh my god, let's sleep. नहीं बेटा, मॉक टेस्ट मैंने क्या है ये आठ बजे वाले टाइम पे शिफ्ट कर दिया है, क्योंकि हमें ज़्यादा से ज़्यादा एक या दो और मॉक टेस्ट लेने, क्योंकि बिल्कुल एंड मोमेंट पे मैं क्वेश्चन नहीं कराऊंगी। एंड मोमेंट पे you have to deal with is relaxly, तो अलग टाइम ना लेके आठ बजे वाले बैच कोर्स में ही डाल दिया। बैच कोर्स तो चलेगा जो ईयर लॉन्ग ट्वेल्थ चलता है, बीच बीच में एक दो मॉक टेस्ट डाल दिए। जैसे हो सकता है कि कल भी डालूं, टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगी, ठीक है। ट्वेंटी नाइन का बताइए, इनकरेक्ट कौन सा है? B help in grinding of food because it have a thick cuticle layer, नहीं। सी जंक्शन के बीच में प्रेजेंट है foregut and midgut. Removal of excretory, yes. C के इसोफेगस ओपन, सिर्फ इसके साथ मैच नहीं करता। Which of the following is not a correct statement for neuroglial cell? बताइए, न्यूरोग्लियल सेल्स के लिए ये ऑप्शन गलत है। भाई न्यूरोग्लियल सेल हाफ वॉल्यूम बनाते हैं, ठीक है। सपोर्ट एंड प्रोटेक्टिव है क्योंकि ये एक तरीके से मैक्रोफेजेस ही होते हैं। When the cell is suitably stimulated, disturbance generated, no no, ये तो पूरा स्टेटमेंट ही गलत है। Given below is a diagrammatic representation of a glandular tissue. Identify the structure labeled as A and choose the correct option with respect to its example. बताइए। Thank you so much students for giving me such good pride, prestige, proud and good comments. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. ये क्या होगा? एक कौन किसको डिनोट कर रहा है? अगर सिक्रीटिव है तो भाई गॉबलेट ही तो होगा, चाहे आप उसको एक में जनरेट करो या मल्टी सेल्यूलर में। Choanocytes are the characteristic cells of, choanocytes are the characteristic cells of, Sycon का होगा यूस्पॉन्जिया एंड क्लियोना। ये तो डायरेक्ट एग्जाम्पल पे। बच्चों ध्यान रखना, एनिमल किंगडम में अभी भी एग्जाम्पल्स को अच्छे से देख के जाना, क्योंकि एग्जामिनर को पता होता है कि बच्चे एग्जाम्पल्स में फंसते हैं और एग्जामिनर उसी का ही एडवांटेज उठाता है। तो आप लोग एग्जाम्पल्स को एक बार जाने से पहले देख लो और जो पढ़ लिया है उसको रिवाइज करो। नया पढ़ने की कॉन्सेप्ट बिल्डअप करने की आपको कोई जरूरत नहीं है। And just do the MCQs, more more MCQs. Given below is a diagrammatic representation of a body wall. एक बॉडी वॉल जर्म लेयर को इंडिकेट किया गया है। बताइए किसमें है? है सिंपल, लेकिन ऑप्शन में एग्जाम्पल को डाल दिया।
तो एग्जामिनर ने क्या किया, कंफ्यूज कर दिया। ऐसे पकड़ना आसान है पर एग्जाम्पल को तीन घंटे में पकड़ना बहुत डिफिकल्ट है। किसका है ये? फैसियोला। आपको दिख रहा है क्या सीलोम? कुछ भी दिख रहा है? नहीं दिख रहा। Choose the incorrect option with respect to given animals. ये आपके एनिमल का डायग्राम है, ये उसके नाम लिखे। एक और स्लाइड है, पहले इसको पढ़ लो। एक और स्लाइड है, इसको देख लिया। Ectoparasite on fishes, it has an elongated body bearing 6 to 15 pairs of gill slits. It lacks the capacity to regulate its body temperature. Sexes are separate and in males, pelvic fin bears claspers. Column 2. External fertilization, oviparous, development is indirect. Body is covered by dry cornified skin, epidermal scales, four chambered heart and have thecodont teeth. दोबारा स्लाइड दिखाती हूँ। पहला, दूसरा, अब बताओ 34 का क्या होगा? कौन सा वाला आपका मैच नहीं कर रहा है? तीनों मैच कर रहे हैं। पहली बात तो ये कतई भी एक्टोपैरासाइट ऑन फिशेस नहीं है। Mark odd one with respect to sexuality of organism. बताओ। हम्म, mark odd one with respect to sexuality. Hmm, Hirudinaria. Now choose the correct option which is common to the giving animals. ये जो पूरा Full Syllabus Mock Test है इसमें डायग्राम बेस्ड भी क्वेश्चंस है। बताओ, choose the correct option which is common to giving animal. ये चार आपको एनिमल दे रहे हैं, इन चारों में क्या चीज मैं कॉमन डाल दूं? हम्म, ऑल हैव ओपन, नहीं ऐसा तो नहीं हो सकता। ऑल हैव मेटामेरिक, वो तो सिर्फ एनिलिड्स में होता है। ऑल हैव हीमोसील, अरे sorry, all have haemocoel and haemocyanin pigment present, नहीं। All have double ventral solid nerve cord, yes, ठीक है। फोर्थ वन डी वाला, given below is a diagram of an animal. ये एक एनिमल का डायग्राम दिया हुआ है, ठीक है।
Identify the animal, choose the incorrect features. इसमें ऐसे कौन से फीचर्स हैं जो इनके लिए गलत हैं? हम्म, मेमोरी ग्लैंड है, हार फोर चैम्बर्ड है, सेक्सेस सेपरेट हैं, और ये वीवी पैरस नहीं है। यही सबसे बड़ा एक्सेप्शन आता है, ये एक ओवी पैरस एनिमल है, ठीक है। In which of the following animal tympanum separates the ear and skin is moist? बताओ बच्चों, फटाफट आ जाओ, आ जाओ यार, 700-800 बच्चों तो आने चाहिए अब तो। ये टेस्ट नहीं किया तो फिर क्या किया? Salamander and Rana tigrina amphibian, skin moist जहां पर आ जाए, ट्रिक का क्वेश्चन है, एम्फीबियन पे डाल दो। Choose the option which include correct set of animals with respect to given statement. 4 pairs of gills which are covered by operculum. अब बताओ। अच्छा बच्चों, जो हमारा बैच कोर्स चल रहा है ना, उसमें भी इकोलॉजी, बायोटेक्नोलॉजी और टिल रिप्रोडक्शन जितना करा है उसका भी मैं एक मेगा टेस्ट लेने वाली हूँ। जल्दी से तैयार रहना, पढ़ के आना, मेगा टेस्ट, मैराथन टेस्ट। और जो प्रॉमिस करती हूँ वो मैं निभाती हूँ। एक बार जो मैंने कमिटमेंट कर दिया तो उसके बाद तो मैं आपकी क्या मेरी भी नहीं सुनूंगी, ठीक है। हम्म, इंपॉर्टेंट चैप्टर इन बायोलॉजी, उसका एक स्ट्रेट, एक वीडियो दे दूंगी, डोंट वरी। क्या होगा इसका? हिप्पोकैम्पस, कैटिया एंड टीरोफाइलम, ये आपके ये जार दे रखे हैं, ठीक है ना। Find the organism in which blood vascular system, respiratory system and even alimentary canal absent. Diagram से इन्होंने क्वेश्चन पूछ लिया। हम्म, बताओ, अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो आपको ये वर्म का दिख जाएगा। Given below is a diagrammatic representation of vertebral column. Which of the following labor structure from thoracic cage? ये वेटेज वाइज क्वेश्चन डाले हैं, you have more animal kingdom तो डाले हैं। बताओ फ्रॉम थोरेक्सिक केज कौन सा वाला पोर्शन थोरेक्सिक केज बना रहा है? बीच वाला दिख ही रहा है ना, हमारा भी अगर बीच का थोरेक्स पोर्शन आएगा तो रिब केज बनाएगा। Mark odd one with respect to origin of germinal layers. बताइए जर्माइनल लेयर से रिलेटेड ये ऑड वन आउट है।
हम्म, ऑड वन आउट है, बताओ क्या होगा 42 का? हम्म, एड्रिनल कॉर्टेक्स क्यों होगा? हम्म, पूरा जर्माइनल लेयर से पूछा गया है ना, odd one out with respect from germinal layers. हम्म, वैसे अगर इसको ध्यान से थोड़ा और देखा जाए ना तो germinal related odd one out फिर नोटोकॉर्ड बैठेगा, क्योंकि बाकी तीनों तो हम लोग जर्माइनल लेयर से रिलेट कर रहे हैं ना, रिलेट करेंगे ही। The blood flows strictly by a fixed route through blood vessel, the arteries and vein. Basically, each artery and vein consists of three layers. Which of the following consists of smooth layer? बताओ इसका क्या होगा? इसका सिंपल है ना, जब भी म आता है मसल, मिडल, ट्यूनिका मीडिया, जैसे आपकी ये बीच की मायोमेट्रियम यूट्रस की तो भी मसल वाली है, आपकी ये, अ, मायोकार्डियम वो भी बीच वाली है, मसल वाली है। Which of the following is not a characteristic feature regarding protein energy malnutrition? Marasmus. Marasmus में ऐसा नहीं होगा। हम्म। Produced by simultaneous protein calorie deficiency, ठीक है, लेस देन इन्फेंट में होता है, पेशेंट शो wasting of muscle, oedema swelling of part नहीं, ये चीज आपके मैरसमस में, ये मेनली क्वाशियोरकर में देखी जाती है। Which of the following is not an example of flagellar movement? Not an example of flagellar movement. Hmm. Flagella नहीं है, फ्लैजिला नहीं है, बिल्कुल फ्लैजिला नहीं है, तीनों में फ्लैजिला है। Movement of ova in fallopian tube कैसे होगा? क्योंकि फैलोपियन ट्यूब के पास कॉलमनार सीलिएटेड एपिथेलियम में जो धक्का मार मार के मार मार के आगे बढ़ाएगी। Haploids are of great importance in raw in crop improvement because they, कोई भी हैप्लॉइड स्ट्रक्चर का बहुत बड़ा सिग्निफिकेंस होता है। क्यों? क्योंकि वो खासकर क्रॉप इंप्रूवमेंट में हमें एक जैसी होमोजाइगस जनरेशन दे सकती है। ये है, ये करेक्ट ऑप, ये एक तरीके से डायग्राम दे रखा है। एक आपको, अ, आपकी, अ, एनसीईआरटी का डायग्राम है, इसमें आपको गैसेस का कॉम्पोजिशन दे रखा है। बताइए कौन सा वाला किस पे सेट होता है। हम्म, अगर आप इसको देखोगे तो किस तरीके से सेट होगा ये। हम्म, कार्बन डाइऑक्साइड आपका 6 है, मीथेन 14 है, सी एफ सी 20 है, नाइट्रोजन ऑक्साइड आपका 60 है, ठीक है। High concentration of DDT in bird disturb the metabolism of, अगर बर्ड में डीडीटी का, अ, बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन हो गया तो क्या चीज नुकसानदायक हो सकती है? हम्म, क्या चीज नुकसानदायक हो जाएगी? उसका पूरा का पूरा कैल्शियम मेटाबॉलिज्म बिगड़ जाएगा, अंडे पैदा होंगे तो डीजेनरेटेड होंगे, यॉक सैक ही नहीं बनेगा। The world summit on sustainable development held in dash, ये डायरेक्ट एनसीईआरटी का क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन पता नहीं क्यों बार-बार रिपीट किया जाता है। 2002 साउथ अफ्रीका जोहान्सबर्ग में, ठीक है, इसमें कंफ्यूज मत होना, ये साउथ अमेरिका है, हो सकता है कुछ बच्चे इस पे भी जा रहे हो, ठीक है। Most important cause of biodiversity loss is, क्या होगा भाई? तुम्हारा घर छिन गया, तुम रहोगे कैसे? हैबिटेट लॉस, सबसे प्राइम जो प्राइम है उसका आंसर यही है। Select odd one out with respect to secondary succession, odd one out with respect to secondary succession. Secondary succession odd one है, नहीं होगा। Abundant farmland, burn forest, flooded area, bare rock में तो प्राइमरी होगा ना जिसपे आपका लाइकन ग्रो करेगा, ठीक है। Available biomass for the consumption to heterotroph is, ध्यान रखना कंज्यूमर कर रहा है, क्या कर रहा है कंज्यूमर, क्या खाएगा आपको पता है। जीपीपी जितना कमाया रेस्पिरेटरी लॉस के बाद एनपीपी होगा, तो हेटरोट्रॉफ के बाद तो बचा हुआ ही है। एग्जाम्पल दिया था मैंने। Which statement is incorrect with respect to epiphytes, कौन सा स्टेटमेंट एपीफाइट्स, एपीफाइट्स के लिए गलत है? भाई ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है, हाइग्रोस्कोपिक रूट है, वेलामेन टिश्यू है, ये इस तरीके का कोई भी रिलेशनशिप सेट नहीं करते हैं। Mammals of colder area generally have shorter extremities to tropical. इस रूल पर NEET में बार-बार रिपीटेटिव क्वेश्चन आता है। मेरी अप्रोच सिर्फ इतनी है बच्चों आपके लिए कि आप NEET में समझदारी से जाएँ और उसके साथ फोड़ के आएं, मतलब बेचारे का पेपर नहीं फोड़ना है पर आप मजे से आए, खुश होकर आए आप पेपर देने के बाद कि yes I am satisfied with the paper. इसलिए सिर्फ टिप्स एंड ट्रिक्स बता रही हूँ, एंड टाइम पे कुछ पढ़ा नहीं रही हूँ मैं आप लोगों को, क्योंकि अब आपने पढ़ ही लिया, आपको मुझसे ज्यादा नॉलेज है, इससे बड़ी बात क्या हो सकती है। मैं आप लोगों से पढ़ लूँगी, एक दिन एक सेशन रखेंगे जिस दिन बच्चे एमबी मैम को पढ़ाएँगे, कितना मजा आएगा ना। कौन सा होगा? एलेंस रूल, बार बार रिपीटेटिव क्वेश्चन आते हैं। चलो, use of some microbes as biofertilizer to enhance crop productivity is called, हम्म, ये तो साफ ही दिख रहा है, organic farming. In a STP microbial flocs are produce in STP मतलब सेकेंडरी ट्रीटमेंट, या आप इसको सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट भी कह सकते हो, सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट है, सॉरी। हम्म, क्या होगा इसका? फॉर्म्ड इन एरेशन टैंक, पूरा आपको ऐसा ऑक्सीजन सप्लाई देते हैं कि भाई ऑक्सीजन जाओ और माइक्रोब जो एरोबिक माइक्रोब्स हैं वो ऑर्गेनिक मैटर को क्या करेंगे, तोड़ेंगे। तोड़ेंगे तो क्या होगा, बॉड डिसाइड होगा। जितना ज्यादा बॉड उतना ज्यादा water pollution. Select odd one out respect to pest और इंसेक्ट रेजिस्टेंस, इसका भी डायरेक्ट है, एग्जाम्पल है एनसीईआरटी का, प्यूसा स्वर्णिम। अब ये एक तरीके से एक क्रॉस बताया गया है, ठीक है। What kind of selection is being perform by plant breeder, एक तरीके से ये आपका हिटरोजाइगस है, ये भी हिटरोजाइगस है, होमोजाइगस है, हिटरोजाइगस है, होमोजाइगस रिसेसिव है, ठीक है। Homozygous dominant, homozygous, homozygous, homozygous recessive. Finally end में आपको एफ टू जनरेशन ये मिलेगी। कौन सा वाला है ये डायरेक्ट आपका दिया हुआ है, इसमें आपको कुछ नहीं देखना है, ठीक है, इसको डायरेक्ट देखना है आपको। ये तो हो गया जेनेटिक्स में हम लोग कर चुके हैं, ये हम लोग क्या कर रहे हैं, ये प्योर लाइन सिलेक्शन है, आपको प्योरिटी मिल रही है, या तो आपको होमोजाइगस डोमिनेटिव मिलेगा या फिर हेटेरोजाइगस सॉरी होमोजाइगस रिसेसिव मिलेगा। बैच कोर्स में रिप्रोडक्शन कराने के बाद हम लोग जेनेटिक्स ही स्टार्ट करेंगे, याद रखना। ऐसे पढ़ाऊंगी कभी लाइफ में प्रॉब्लम नहीं आएगी, धीरे धीरे तसल्ली से पढ़ेंगे जेनेटिक्स, क्योंकि हमारा सिलेबस वैसे ही बहुत बढ़िया चल रहा है। इको हो गई, बायोटेक हो गई, रिप्रोडक्शन होने वाला है, जेनेटिक्स इवोल्यूशन आराम से करेंगे, फिर से microbes in human welfare last में, ठीक है। फिफ्टीन का बताओ, in a hypothetical sequence of above given double stranded DNA, promoter five dash end पर है और ट्रांसक्रिप्शन हो रहा है, इसकी एमआरएनए की करेक्ट सीक्वेंस बतानी है। पूछा टिपिकल वे में है पर आंसर आसानी से निकलेगा। हम्म, भाई आपको ये दोनों दे रखे हैं हाइपोथेटिकल सीक्वेंस में, आपको इसकी एमआरएनए बनानी है। तो एमआरएनए आप सबसे पहले तो फाइव डैश थ्री डैश एंड को चुनोगे और इसका क्या करोगे, कॉम्प्लीमेंट्री निकालोगे, तो ए you C ji U A आएगा, ठीक है। How many phosphodiester bonds are present in plasmid DNA having thousand base pair? ये जो हम एक टन का डीएनए मानते हैं, ऐसे इसने कहा है कि हमारे पास थाउजेंड बेस पेयर्स हैं, ठीक है। तो बॉन्ड्स कितने होंगे बताओ, इसमें बॉन्ड्स कितने होंगे?
भाई हजार तो बीपी है, इधर एक जुड़ेगा, इधर शुगर से एक जुड़ेगा, तो बॉन्ड 2000 हो जाएँगे ना, डबल हो जाएँगे ना। Select incorrect option with respect to sickle cell anaemia. कौन सा स्टेटमेंट गलत है? हम्म, कौन सा स्टेटमेंट गलत है? Example of point mutation, glutamic acid replace by valine, mutant haemoglobin, ये तीनों सही हैं सिकल सेल के लिए, ऐसा हो जाता है बॉडी में, पर इसका ट्रांजिशन नहीं होता, आप इसको सब्स्टिट्यूट नहीं कर सकते, ठीक है। How many kinds of genotype and phenotype will be produced respectively in tri hybrid test cross? बच्चों बिलीव मी, जब बैच कोर्स में ईयर लॉन्ग ये जो ट्वेल्थ रोज यूट्यूब पे चलता है let's crack new channel पे, जेनेटिक्स में आपको इतने अच्छे से पढ़ाऊँगी कि डेफिनेटली आपको अपनी लाइफ में कभी भी न्यूमेरिकल सॉल्व करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। क्या होगा इसका? ट्राई हाइब्रिड क्रॉस में आपको कितना फीनो और मिलता है? बराबर मिलता है ना, 8 और 8, अगर आप उसका होमोजाइगस, हेटेरोजाइगस या रिसेसिव डोमिनेट का क्रॉस कराओगे तो। If pollen grain is having 12 chromosome, then what would be the chromosome number in endosperm of gymnosperm and angiosperm respectively? बताइए, बताइए कितना होगा? 12 है भाई। देखो यहां पर हम लोग जो जिम्नोस्पर्म का कर रहे हैं, हम जिम्नोस्पर्म का बोलते हैं कि कोई भी ऐसा डबल फर्टिलाइजेशन नहीं होगा, तो जितने क्रोमोसोम आपके, अ, ये 12 क्रोमोसोम है पोलन ग्रेन में, उतने ही एंडोस्पर्म में जाएँगे, तो जिम्नोस्पर्म में 12। चूँकि ट्रिपल फ्यूजन हो रहा है तो हम 3 गुना कर देंगे इसको, तो 12 एंड 36 एंजियोस्पर्म्स में। Which is incorrect to gametophyte in angiosperm? Angiosperm के गैमेटोफाइट से रिलेटेड कौन सी चीज करेक्ट है? Which is correct? Correct है, बताओ। हम्म, करेक्ट है भाई। इसका डायोशियस गैमेटोफाइट होता है, मेल गैमेटोफाइट 3 न्यूक्लिएटेड है और फीमेल गैमेटोफाइट तो 8 न्यूक्लिएटेड। हमें पता है कि कैरियोकाइनेसिस पहले 3 बार डिवीजन करेगा फिर साइटोप्लाज्मिक करेगा, तो आपके पास 3 एंटीपोडल्स, 2 पोलर न्यूक्लियाई और फिलीफॉर्म एपरेटस, एग और 2 synergids. It is difficult to show clear cut distinction between vegetative, reproductive and senescent phase is. तीनों एक जैसे दिख रहे हैं, आपको फर्क ही नहीं नजर आ रहा है कि भाई ये वेजिटेटिव में है, ये रिप्रोडक्टिव में है या ये ओल्ड एज में आ गया है। डायरेक्ट एनसीईआरटी का क्वेश्चन है चाइना रोज, और ऑप्शंस में एक ऑप्शन ये जरूर आएगा अगर NEET में क्वेश्चन आया तो। Sugarcane is vegetatively propagated into 10 daughter plant. How many types of genetically similar plants are produced? Hmm?
ध्यान रखना टेन डॉटर सेल बनी है तो आप एक ही प्लांट से बिल्कुल वैसी की वैसी दस बना सकते हो, ये क्वेश्चन ये बता रहा है, ठीक है। Which one of the following plants cannot flower if the duration of light exposure is less than critical photoperiod? Hmm? Critical photoperiod कम है, रातें छोटी चाहिए, short night plants. Select odd one out with respect to physiological effects of plant growth regulator which biosynthesized from tryptophan. Hmm? Tryptophan से बन गया, अब उसके लिए ये चीज एप्लीकेबल कतई भी नहीं है। हम्म, ट्रिप्टोफेन से बन रहा है तो देखो आपका ये जो हार्मोन एक तरीके से आप ये कह सकते हो कि inhibit the growth of axillary bud, also induce parthenocarpy, widely use herbicide, lead to early seed production in conifer, नहीं, ये तो सेंटेंस ही ऑड वन आउट है। इन फर्मेंटेशन, फर्मेंटेशन में क्या होगा स्टूडेंट्स? अगला टेस्ट मोस्ट प्रोबेबली मैं कल ही डालूंगी, अगर कल नहीं डाला तो परसों डाल दूंगी, ठीक है, क्योंकि आठवां नवा दसवां है ना, हम्म, आठवां नवा दसवां, तो आठवां नवा दसवां तक हो जाएगा, ठीक है। और हुआ तो फिर जो लास्ट में सेशन खत्म होगा मॉक टेस्ट का, उसी में मैं आपको थोड़ी गाइडलाइन समझा दूंगी neet के पेपर को देने के लिए, नहीं तो ग्यारह तारीख को ले लेंगे, ठीक है ना। स-, देखो कल जैसे सात नौ आठ नौ दस, फिर ग्यारह तारीख को स्ट्रेटेजी वीडियो ले लेंगे, ठीक है। एक दिन कल नहीं रखा है तो पढ़ के आना अच्छे से, रैंडम क्वेश्चन करना, या कल वाले में मैं कुछ और करवा दूंगी, जैसा भी होगा बता दूंगी, ठीक है। क्योंकि अभी आपकी सेल्फ स्टडी भी जरूरी है। Partial breakdown of glucose will produce 2 ATP. In the process of aerobic respiration, how many ATP molecule will be generated from first form molecule of triose phosphate? Direct आपकी साइकिल का क्वेश्चन है ना, साइकिल से निकाला गया है। एरोबिक रेस्पिरेशन में कितने बनेंगे भाई, लिखा रहता है 20 एटीपी बनेंगे। Select incorrect statement with respect to chemiosmotic synthesis. और बच्चों आप लोगों को पता ही है कि 11th year long batch special classes में स्टार्ट हो गए हैं, रोज 4 बजे लगता है accelerate course for class 11th, ठीक है। ट्रांसपोर्ट एंड प्लांट चल रहा है, बहुत मजा आ रहा है पढ़ने में, बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो रहा है। इनकरेक्ट क्या है? Based on proton gradient, ATPase enzyme जहां आ जाएगा सही है, प्रोटोन फैसिलिटेड डिफ्यूजन से निकलेंगे, एटीपी जनरेशन के लिए यू ये यूज नहीं होगा। Chloroplast are aligned with their flat surface parallel to the tangential walls of cells when Thank you so much students for appreciating me कि मेरा पढ़ाया हुआ आपको समझ में आता है और आपको अच्छा लगता है। तो ये एक बहुत ही प्राउड की बात होती है एक एजुकेटर के लिए, यही प्राउड की और कुछ नहीं है। फ्लैट सरफेस है, टेंजेंट ऑफ वॉल है, ठीक है। अगर इसका नहीं याद है तो डिफ्यूजन लाइट कम क्वेश्चन आएगा भी घुमा फिरा के ये ऑप्शन जरूर आएगा इसके अंदर। During fixation of two molecules of nitrogen, how many ATP and how many ammonia will be produced? आप जब नाइट्रोजन फिक्सेशन की साइकिल को चलाते हो तो कितने कितने ये प्रोड्यूस होते हैं बताओ। हम्म, अगर आप रिएक्शन को ध्यान से देखोगे तो थर्टी टू एटीपी फोर वो होता है ना, ऐसे करके ये पूरा बनेगा। हम्म, In biological and industrial nitrogen fixation, nitrogen is converted into, nitrogen किस में कन्वर्ट होता है? अब आप लोगों को बहुत अच्छे से पता है कि जब भी हम नाइट्रोजन फिक्सेशन के बारे में बात करते हैं तो हम नाइट्रोजन को उसके यूजेबल प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर रहे हैं। तो सिंपल अमोनिया में होगा ना, चाहे आप किसी भी तरीके से कराओ, और बायोलॉजिकल में भी ऐसा ही होगा। Which among the following cannot be a feature of micronutrient? Cannot be a feature of micronutrient. Hmm. Activator of catalase, activator of nitrogenase. भाई न्यूट्रिएंट तो हम लोग वैसे भी कोएंजाइम में लेते हैं ना। Pollen germination, maintain ribosome structure नहीं, ऐसा नहीं है, ये तो मेनली मैक्रोन्यूट्रिएंट पे गया है। According to pressure flow hypothesis in phloem transport, organic solute flows from the region of hypothesis. Transport in plant चल रहा है ना, batch course, accelerate, accelerate course रोज स्पेशल क्लास लगती है Unacademy Learning App पे शाम को चार बजे, ठीक है। तो उसके हिसाब से किसकी तरफ मूव करेगा? फ्रॉम हाई टर्गर प्रेशर, ठीक है। Water flows into the cell and out of the cell and are in equilibrium to when the cells are placed in. हम्म, ये तो हमारा कल का टॉपिक आने वाला है क्योंकि हमने हाइपो हाइपर पढ़ लिया है। आइसोटोनिक सॉल्यूट सॉल्वेंट बराबर हो गया है। Restorage of nucleo cytoplasmic ratio is performed in, और जो बैच कोर्स चल रहा है ना स्पेशल क्लास में, उसमें थोड़ा पढ़ेंगे क्वेश्चन करेंगे, थोड़ा पढ़ेंगे क्वेश्चन करेंगे, तो वो बेहतरीन लेक्चर्स हो जाएँगे आप लोगों के लिए, ठीक है। तो ज्यादा से बच्चे आया करो, कम आते हो बच्चे, ज्यादा आओ स्पेशल क्लास में। Unacademy Learning App को इंस्टॉल करो, और डाउट क्लियरिंग के लिए तो Subscription लेना ही है एक या दो साल का MB10 code use करके। क्या होगा इसका, कहाँ देखा जाता है न्यूक्लियोसाइटोप्लाज्मिक रेशियो? एम फेस में देखा जाएगा ना, क्योंकि प्रॉपर कैरियो और साइटोकाइनेसिस तो यहीं चलेगा तुम्हारा। The complete disintegration of nuclear envelope marks the, क्या बता रहा है? मार्क्स दी।
Second phase of mitosis. Secondary medullary rays are, secondary medullary कैसे अरेंज्ड होती हैं? ऐसे या ऐसे? Transversely. Which among the following can not be feature of given diagram? बताओ। हम्म can not be a feature है, सॉरी बी फीचर नहीं है, can not be a feature. अगर आप इस ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर को देखें तो आपको लगेगा कि इसमें इतना लिग्निफिकेशन है कि प्रोटोप्लाज्म तो गायब ही हो गया है। Which among the following is a characteristic of pea and bean? अगर आप हिट करोगे तो एक तरीके से मॉर्फोलॉजी का क्वेश्चन है, इसमें मार्जिनल प्लेसेंटेशन होता है, ट्रिक के साथ बता रखा है। Select the correct option with respect to modified structural name, modified organ and examples. Modified structure, modified plant organ, example. बताइए सबसे करेक्ट ऑप्शन कौन मैच करेगा? हम्म क्लैडोड लीफ की तरह Australian acacia, thorn axillary bud नहीं है, फाइलोक्लेड स्टेम में रस्कस गलत है ये। Which one of the statement is incorrect with respect to heterospory? Spore बन रहे हैं पर अलग अलग तरीके से, तो हिटरोस्पोरी के लिए ये चीज गलत हो गई है। डेवलप्स इनटू डायोशियस गैमेटोफाइट, ठीक है, स्पोर बना सकते हैं। Important in stem evolution, found in few, yes, heterospory इन दोनों का तो कैरेक्टरिस्टिक है ही। Develops into dioecious sporophyte, no, ये पॉसिबल नहीं हो सकता कभी भी, ये गलत है। The endosperm in gymnosperm is, अभी थोड़ी देर पहले ही इसका क्वेश्चन आया है। हम्म, जिम्नोस्पर्म का जो एंडोस्पर्म होता है नरिशमेंट वाला, वो क्या करता है? नहीं, डबल तो होगा ही नहीं, फर्टिलाइजेशन भी नहीं होगा, मेगास्पोर मदर सेल भी नहीं होगा, गैमेटोफाइटिक इन नेचर, तभी तो वहां एक ही बन रहा था। सेलेक्ट द ऑप्शन कॉलम, बताइए। Archegonium, I, embryo, vascular tissue and spermatophyte, बताइए।
हम्म, क्या होगा? जिनमें आर्चिगोनियम होती है, एम्ब्रियो भी बनता है, वैस्कुलर टिश्यू भी, स्पर्मेटोफाइट भी है, बिल्कुल सही, seed producing. Fruiting bodies are that the basis of classification of fungi, but it cannot be observed in the member of. Hmm? Fruiting body इनमें नहीं देखी जाती है भाई, ये तो फंजाई इम्परफेक्ट है, इसमें देखी नहीं जाएगी, ये बहुत लोअर फंजाई, कॉमन सेंस की बात है ना, बाकी इन तीनों में तो देखी जाएगी। Heterocyst is a specialized structure in some monerans. It cannot be a feature of, ऐसे हेटेरोसिस्ट बनता है ना नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए, ये किसमें नहीं होगा? कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ। दो क्वेश्चन और। A research scholar has collected two plants from field and find the distinguishing feature. Perianth 6 flower का है, कैलिक्स कोरोला 4 फ्लावर का है, यूनिसेक्सुअल 5 है। वो आपको क्या बताना चाह रहा है इसके थ्रू? वो आपको क्या बताना चाह रहा है? ये सारी लीड देकर वो कौन सी एड से आपकी हेल्प कर रहा है? लीड है, कंट्रास्टिंग कैरेक्टर है कि आपको साफ समझ में आ जाएगी। Last question for today's mock test 7, which statement is incorrect with respect to genus? पहला नाम जो ऑर्गेनिज्म का है उसके रेस्पेक्ट में ये स्टेटमेंट गलत है। एक जीनस में हो सकती हैं बहुत सारी स्पीशीज, रिलेटेड स्पीशीज तो होंगी ही। More character in common in compare to species of other genera. Potato brinjal belong to different genus, वो तो एक ही होते हैं ना, सोलेनम। तो बच्चों ये रहा आपका मॉक टेस्ट, ठीक है। अब आ, बच्चों मैं अभी भी यही कहूंगी, ज्वाइन मी ऑन टेलीग्राम, ये लिंक है। दूसरा, ये हमारा ईयर लॉन्ग बैच कोर्स है जो रात 8 बजे आता है ट्वेल्थ के लिए नीट। अभी मैं अलग से कोई 2020 के लिए नहीं है, सिर्फ क्वेश्चंस करवा रही हूँ, तो वो इसी में ही मर्ज कर रही हूँ। कल हुआ तो मैं रख दूंगी मॉक टेस्ट 8वां, नहीं तो फिर परसों रख दूंगी, और वो 3 दिन लगातार चला लेंगे हम लोग, ठीक है ना। जैसे आज 7वां हुआ, आज 6 तारीख है, तो 8, 8 9 10, तो 8वीं तारीख को 8वां, 9वीं तारीख को 9वां, जैसे वो 10वां, ठीक है। 11 तारीख को मैं आपको कुछ टिप्स दे दूंगी, जिससे कि आपको अगर एंड टाइम पे कोई प्रॉब्लम है, कोई डाउट है, तो you can openly discuss with me. वो भी मोस्ट प्रोबेबली 8 बजे वाले सेशन में ही कर लेंगे। तो 2020 वाले बच्चे तसल्ली से जी सकते हैं कि कोई दिक्कत नहीं है, आराम से आप जा सकते हो, गाइडलाइंस आपको पता है, ड्रेस कोड का भी पूरा नॉलेज है, थोड़ा थोड़ा मैं आपको बता दूंगी, गाइड कर दूंगी, ठीक है। बाहर मत जाओ अभी, अपने आप को प्रोटेक्ट रखो, सेल्फ थोड़ी स्टडी ज़्यादा करो, इधर उधर ज़्यादा बात ना करके अपना मेंटल करेज मत खराब करो, अपने आप पे भरोसा रखो, ठीक है। और रोज़ 4 बजे Unacademy Learning App पर, जिसपे मैं कल या परसों से क्विज करवाई दूंगी, मुझे उसका मेथड समझ में बिल्कुल आ गया है, वो क्विज स्टार्ट हो जाएंगे। तो वो भी Unacademy Learning App को इंस्टॉल करके होता है। मेथड आप लोगों को मैंने टेलीग्राम पे बता ही दिया है कि अपडेट करो Unacademy Learning App को या इंस्टॉल करो अपडेटेड वर्जन। उसके बाद आप कैटेगरी चूज करो, फिर प्लस ऑप्शन पे जाओ, पेज खुलेगा, नीचे बॉटम में टेस्ट आएगा। टेस्ट को ओपन क्लिक करते से ही आपको ज्वाइन क्विज का ऑप्शन आएगा। कोड मैं खिलवाने टाइम बताऊंगी आप लोगों को, या टेलीग्राम पे पहले डाल दूंगी। It is a better more good version for Menti, ठीक है, तो मेंटी नहीं होगा आपसे, ठीक है। फोर पी एम पे रोज स्पेशल क्लास लगती है। Unacademy Learning App को इंस्टॉल करिए, बेनिफिट उठाइए Subscription लेके, उससे ज्यादा फायदा आपको दुनिया में नहीं हो सकता, ठीक है ना। एक साल दो साल का NEET UG कोड है MB10, तो आप Unacademy Learning App को इंस्टॉल करके लाइव क्विज का मजा ले सकते हैं, Subscription लेके आप सारी प्रॉब्लम का एक जगह वन स्टॉप सॉल्यूशन ले सकते हैं, साथ में आप स्पेशल क्लास को भी इंजॉय कर सकते हैं। तो और क्या चाहिए, सब तो मिल रहा है, ठीक है। तो MB10 code है Subscription के लिए। चार बजे वाली स्पेशल क्लास, रोज accelerate course for class eleventh year long 2021 2022, Telegram पे जल्दी से जल्दी ज्वाइन करिए, ठीक है। रोज टेलीग्राम पे स्केड्यूल डल जाते हैं, कभी कोई क्लास नहीं होती तो मैं लिख देती हूँ आज क्लास नहीं है, कोई फिक्र वाली बात नहीं है, ठीक है। चलिए बच्चों, thank you so much, ठीक है। और मैं अभी बैच कोर्स में भी जो कंटिन्यू जेनेसिस हो गया था उसको कर लूंगी, और उसके बाद हम लोग एक मेगा मॉक टेस्ट ले लेते हैं इको, बायोटेक और रिप्रोडक्शन पर। और जिन बच्चों की थ्योरी छूट गई है उनके लिए मैं एक मेगा मैराथन बीच-बीच में लूंगी। वैसे तो ये ईयर लॉन्ग है पर हम लोग ले लेंगे, जिससे कि आप लोगों को रिवाइज हो जाए। तो इकोलॉजी के करते जाएंगे, और क्वेश्चन इससे ज़रूरी है क्योंकि आपका ऑब्जेक्टिव पैटर्न है, तो क्वेश्चन जितने अच्छे होंगे ग्रिप उतनी ही माइंड की अच्छी चलेगी NEET में, ठीक है बच्चों। तो अब हम लोग मिलते हैं टेलीग्राम पे, स्केड्यूल देख लेना। चलो student, bye bye, thank you so much.